तमाम दर्शकों का आज के हमारे विशेष कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। आप तमाम सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभ प्रभातम। आप सबको राधे राधे। आज हम एक विशेष जानकारी के साथ यहाँ पर आपको जो है आपके सामने उपस्थित हैं। आज हम स्फटिक की बात करेंगे। हालांकि आज जो प्रचलन है उसमें स्फटिक श्रीयंत्र की हम बात करें, स्फटिक शिवलिंग की हम बात करें, या फिर स्फटिक से बने हुए बहुत सारे ऐसे मूर्तियां हैं, जैसे कि गणपति भगवान की मूर्ति होगी, या फिर नंदीश्वर का स्वरूप हो गया, या फिर कछुए का आकार, ये बहुत प्रचलन में आज के समय में चल रहा है और अक्सर इसकी डिमांड बहुत अच्छी मात्रा में बढ़ती जा रही है। हो सकता है आप में से भी बहुत सारे लोगों के घर में ये सब चीज़ें उपलब्ध हो, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या स्फटिक से बनी हुई जो चीज़ें हैं, उसमें चाहे स्फटिक की माला हो, श्रीयंत्र हो, या फिर शिवलिंग हो, या फिर नंदीश्वर हो, गणपति की मूर्ति हो, कोई भी सामान आप स्फटिक से बना हुआ ले रहे हैं तो उसकी पहचान आपको कैसे करनी है, वो कैसे दिखता है। वैसे ये स्फटिक का विशेष महत्व मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि क्यों स्फटिक को जो है लोग रिकमेंड कर रहे हैं या फिर जो लोग रख रहे हैं वो क्यों रख रहे हैं। सबसे पहले जो स्फटिक होता है, पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि स्फटिक होता कैसे है। ये देखिए मेरे हाथ पे ये स्फटिक का ये श्रीयंत्र है, ठीक है ना, और एक ये भी स्फटिक का श्रीयंत्र है। फर्क क्या है कि इसको हम क्रिस्टल श्रीयंत्र कहते हैं, जबकि इसमें वैसे क्रिस्टल इंग्लिश का शब्द है और अंग्रेजी में दोनों को इसको क्रिस्टल ही कहा जाएगा या कहा जाता है, लेकिन फिर भी हम अगर शुद्ध स्फटिक शब्द उच्चारण करेंगे और शुद्ध स्फटिक की बात करेंगे तो तब फिर इस स्फटिक की हम लोग बात कर रहे होते हैं, ठीक है ना। इसमें स्फटिक आता है, लेकिन इसमें सिंथेटिक और जो चाइनीज ग्लास है उसकी इस तरह के जो दिखता है उसमें उसकी गुंजाइश ज़्यादा रहती है। जबकि अगर आप इस प्रकार का स्फटिक खरीद रहे हैं तो आप निश्चिंत होकर के आप खरीद सकते हैं, क्योंकि स्फटिक पत्थर ही है, ठीक है ना। <clears throat> तो ये जो स्फटिक है जो कि कुदरत कुदरत के रूप से कुदरती जो निकला होता है और उसको फिर कटिंग करके, इसमें भी इसकी क्वालिटी बहुत सारी आती है और इस वाले में भी इसकी क्वालिटी काफ़ी आते हैं, उसी के हिसाब से इसका प्राइस भी अप डाउन होता है, क्योंकि ये जितना निखरता चला जाएगा, जितनी इसकी कटिंग निखरती चली जाएगी, उसका इसका प्राइस बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों स्फटिक हैं। खैर ये इसको लेकर मैं विस्तार से आगे और बताऊंगा आपको, लेकिन फिलहाल मैं आपको सिर्फ ये बता देता हूं कि ये स्फटिक का प्रचलन बढ़ क्यों रहा है, क्यों लोग इसको ज्यादा रख रहे हैं। देखिए, किसी भी चीज को अगर हम घर में रखते हैं या हम उसको खरीद करके ला रहे हैं या हम उसको विशेष रूप से सर्च कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से वो हमारे लिए एक विशेष चीज हो सकती है, इसीलिए हम उसको ढूंढ रहे हैं। और विशेष चीज है तो उसका विशेष प्रभाव भी होगा। जिन लोगों ने एक बार रखा है हमारे पास, तो अदर जो संप्रदाय के धर्म के लोग हैं, कई बार मुस्लिम हैं, क्रिश्चियंस हैं, वो लोग भी स्फटिक श्रीयंत्र की मांग रखते हैं कि हम लोग इस धर्म से आते हैं, लेकिन हमने इसका प्रभाव देखा है।
ठीक है, हमारे एक बहुत सुप्रसिद्ध एक एडवोकेट है जो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, और मैं नाम तो नहीं लूंगा, प्राइवेसी का मैटर होता है, लेकिन उन्होंने जब पहली बार मुझसे संपर्क किया था तो उन्होंने स्फटिक श्रीयंत्र का विशेष हो सकता है कोई कार्यक्रम हमारा देखा हो, तो उन्होंने ये स्फटिक श्रीयंत्र की मांग रखी थी कि गुरुजी हमने इसका प्रभाव बहुत देखा है, मैं हालांकि हिंदू धर्म से नहीं हूं, मैं मुस्लिम धर्म से हूं, लेकिन मैंने इसका प्रभाव देखा और मैं विगत बहुत वर्षों से इसको रखता हूं। तो आप समझ सकते हैं कि कितने प्रभाव इसके होते होंगे। मैं बहुत ज्यादा इसके फायदे की बात यहाँ पर नहीं कर रहा हूं, मैं आपको उसके फायदे नहीं गिना रहा हूं, अपितु मैं उसके एक विशेष प्रभाव कि क्यों हम लोग उसको घर में रखते हैं। वास्तु के दोष के लिए, अच्छा वास्तु का दोष भी चलो ये बहुत बड़ा मैटर करता है कि वो क्या किस प्रकार का दोष है, क्योंकि दोष का मतलब होता है कि जो विपरीत परिस्थितियां वो दोष है, समझ रहे हैं ना। अगर आपका अंग, आपका हाथ बिल्कुल सुरक्षित है, उसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है तो उस ठीक है, लेकिन अगर उसमें फोड़ा हो जाता है और वो किसी भयानक रूप को ले लेता है तो उसमें क्या होता है, वो दोष हो जाता है। इसी प्रकार से अगर जो भवन है, घर है, वो यथावत सही रूप से बना हुआ है, जहाँ किचन बनना चाहिए किचन बना हुआ है, जहाँ टॉयलेट बाथरूम बनना है वहां पे वो व्यवस्थित बना हुआ है, जहाँ डाइनिंग है वहां डाइनिंग बना हुआ है, और अगर अतिरिक्त चीज को अतिरिक्त पर बोझ डाल दिया, मान लो कि किचन की जगह आपने लेट बाथ बना दिया, तो उससे क्या होगा, वो उसका एक अलग प्रकार प्रकार का जो प्रभाव है, दबाव है, वो उसके साथ आपने छेड़छाड़ कर दिया, तो वो फिर दोष में परिणत हो जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से अनेक प्रकार के जो दोष हैं उस प्रभाव को दूर करने के लिए, यानी उसकी नकारात्मक नकारात्मकता को दूर करने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ दो ही चीजें हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव, ठीक है ना। जब ये दोनों ही ऊर्जाएं अपना प्रभाव दिखाती हैं तो सकारात्मक प्रभाव से सकारात्मक परिणाम नजर आते हैं, और उसके जो नकारात्मक परिणाम है उससे फिर उसका दुष्परिणाम सामने आता है। तो जो सकारात्मकता है और जो नकारात्मकता है, इन दोनों का जो विशेष रोल आपके जीवन में पड़ता है। आपका ऑरा कैसा है, आप इस समय कैसी सोच के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, तो ये सब सब चीजें उसमें मैटर करती हैं। तो कुल मिलाकर के जो नकारात्मकता है, चाहे आपका घर है, चाहे ऑफिस है, चाहे आप किसी भी प्रकार की आपकी दुकान है, आपका शोरूम है, आपकी फैक्ट्री है, अगर उसमें नकारात्मक, क्योंकि नकारात्मक प्रभाव, नकारात्मक ऊर्जा, क्योंकि दोनों ये एक दूसरे के पूरक है। जहां दिन होगा, दिन के बाद वहां रात्रि भी होगी, जहां प्रकाश है वहां अंधकार भी होगा, तो ये सब चीजें हैं। लेकिन आपकी कार्यस्थल पर कह लो, घर पर कह लो, आपके ऑफिस में कह लो, वहां पर दोनों चीजें साथ-साथ चलती हैं। क्यों, कैसे? मान लो कि आपने बहुत पॉजिटिव वातावरण बना रखा है, लेकिन हो सकता है कि कोई ना कोई नेगेटिव ऊर्जा लेकर के वहां पर पहुंच रहा है। आपके ऑफिस में जूते चप्पल लेकर सब लोग आ रहे हैं, न जाने वो कहाँ कहाँ से आ रहे हैं। सबसे ज्यादा जो नकारात्मकता है वो उसमें आती है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का नजर इस प्रकार का होता है, दृष्टि इस प्रकार की होती है, वो उनकी नजर जो है कांच तक को तोड़ देती है।
आपके कार्य को रुकावट पैदा कर देती है। आपका अच्छा खासा चलता काम था और अचानक से उसमें अवरोधता आने लगी, अचानक से फैक्ट्री में फॉल्ट आने लगे, अचानक से लेबर काम नहीं कर रही है, अचानक से लेबर जो जिस प्रकार से काम करती थी उस प्रकार से नहीं कर रही है, अचानक से आपका मैन्युफैक्चरिंग कम हो गया, अचानक से आपके ऑफिस में जो क्लाइंट जिस प्रकार से आते थे आपसे मिलने वो नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो ये कई प्रकार की दिक्कतें हो सकती हैं। इसलिए उन तमाम प्रकार के दुष्परिणाम, दुष्प्रभाव से बचने के लिए आप सकारात्मक ऊर्जा को अधिक से अधिक कैसे फैलाएं, कैसे सकारात्मकता को बढ़ाएं। तो इसीलिए जो है एक बहुत तेजी के साथ जो स्फटिक का प्रचलन चला है वो क्योंकि भगवान के मूर्ति के हमारी अवधारणा <clears throat> उस प्रकार से है कि हम उपासना के तौर पर, पूजा पाठ के तौर पर उसको रख रहे हैं। लेकिन बहुत सारे लोग जो मैंने अदर धर्म के देखे वो हो सकता है उसकी पूजा उस प्रकार से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं उसकी हमें जानकारी नहीं है, लेकिन जो लोग इस प्रकार से मंगा रहे हैं, उस चीजों को रख रहे हैं, बहुत सारे तो केवल क्रिस्टल का एक बड़ा टुकड़ा ही लाकर अपने कार्यस्थल पर रख लेते हैं, कछुआ ला करके ऑफिस में रख लेते हैं। तो उसका प्रभाव क्या है? क्योंकि वो सकारात्मक ऊर्जा को संचार करेगा और वो सकारात्मक ऊर्जाएं जो आपके कार्यस्थल पर जो नेगेटिविटी आ रही है, जो नकारात्मकता आ रही है, जो दुष्परिणाम उसका दिख रहा है, उसको काटने छाटने का काम करेगा और आपका कार्य यथावत बढ़ने में, चलने में सहयोग प्रदान करेगा। तो इसलिए स्फटिक का चाहे श्रीयंत्र हो, चाहे शिवलिंग हो, चाहे अदर कोई भी चीजें हों, वो बहुत प्रभावशाली होते हैं। खासकर श्रीयंत्र तो इसलिए भी पूजित होता है क्योंकि वो महालक्ष्मी का स्वरूप है। आदिगुरु भगवान शंकराचार्य जी ने इसकी एक विशिष्ट महिमा को प्रतिपादित किया है और आज भी आप भारत के चारों धाम में चले जाएं तो वहां आज भी स्फटिक के शिवलिंग की जो है पूजा की जाती है, उसका अभिषेक होता है। और महालक्ष्मी का श्रीयंत्र खासकर इस प्रकार का जो स्फटिक मैं आपको बता रहा हूं, ये आप देख सकते हैं। और जब भी आप मार्केट के अंदर जाएं, स्फटिक खरीदें, तो आप ध्यान रखें मेरी बात का कि आप चमक पर ना जाएं। कई बार हम क्या होता है, हमें लगता है धुंधलापन है क्योंकि ये रफ होता है, ठीक है ना, और ये अगर बहुत साफ होता चला जाएगा तो इसकी कॉस्ट चार गुना छह गुना तक बढ़ सकती है। तो इसमें क्या है कि आपको बिल्कुल बर्फ की तरह ठंडा, बर्फ की तरह इसका स्वरूप और जो है इसके अंदर रेसे होते हैं, इसके अंदर बहुत सारा ऐसा लगता है कि क्रैक जैसे हैं, तो वो सारी चीज इसमें दिखेंगे, लेकिन वास्तविक यही होता है। इसलिए इसको रखें और इसके प्रभाव को आप समझें। तो कुल मिलाकर के वास्तु दोष निवारण की बात हो, सकारात्मकता ऊर्जा का प्रभाव हो, आपके कार्य क्षेत्र की वृद्धि हो, आपके रुके हुए कामों में जो अड़चने, आपके रुके हुए जो काम है, आपके काम में जो अवरोधताएं अड़चन आ रही हैं उसका निवारण निराकरण हो, या फिर आपकी धारणा अवधारणा के अंदर, आपकी उपासना क्रम के अंदर, पूजा पाठ में अगर आप इस प्रकार की चीजों को इन्वॉल्व करते हैं तो निश्चित रूप से ये आपको अनेकों फायदे प्रदान करेंगे। मैं आपको बहुत सारे फायदे गिना करके यहाँ पर जो है उस चीज को नहीं बता रहा हूं, लेकिन हाँ, ये भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि इसके एक मुखी परिणाम नहीं बल्कि बहुमुखी परिणाम हैं। बहुत सारी ऐसी खास चीजें हैं कि जो इससे आपको प्राप्त हो सकती हैं। तो आप अपनी ऊर्जा को अच्छा बनाने के लिए या बहुत सारे, जैसे ये चंद्रमा और शुक्र का प्रतिनिधित्व करता है। शुक्र आपके जीवन में लग्जरी सुख को बढ़ाने में, संसाधन को बढ़ाने में आपको जो है मदद करता है। शुक्र आपके वैवाहिक जीवन में, आपके रिलेशनशिप में आपको मजबूती प्रदान करता है। जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में, जिन लोगों के दाम्पत्य जीवन में, जिन लोगों के आपसी संबंधों में किसी प्रकार की दरार या फिर उनमें मेलजोल की दरकरार अगर लगती है तो उस दरकार को आप और पॉजिटिव बनाने के लिए और अनुकूल बनाने के लिए आप स्फटिक धारण कर सकते हैं, स्फटिक की माला धारण कर सकते हैं, ठीक है। या बहुत सारी चीज ऐसे उपकरण है कि जो आप सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव लाने के लिए इन उपायों को कर सकते हैं। तो आज का जो कार्यक्रम था मुझे लगता है कि बहुत ही खास खास पॉइंट हमने यहाँ पर रखे हैं, आपके लिए बहुत सारा कुछ जानने समझने का रहा होगा। आप बने रहें और ऐसे ही कार्यक्रम देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर एक नए और खास कार्यक्रम के साथ में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।